Income and Other Goals If you go over the Table 1.1 again, you will notice one common thing. What people desire are regular work. अगर आप Table 1.1 को फिर देखोगे दियान पे, तो आपको एक चीज़ उसमें common निज़र आएगे, कि लोग चाहते हैं हमें regular काम मिलता रहे. Better wages and decent prices for their crops और other products देटे पुरियो. अच्छा दाम मिले, जो हमें से पहले काम पूरा मिलता है, उसके साथ अच्छा दाम मिले. साथ जाद हम कितान हैं, तो हमाई जो फसल है, उसके प्राइस अच्छे मिले, या हम और कोई चीज़ें उगाते हैं, बनाते हैं, उसके लिए भी हमें अच्छे दाम मिले. In other words, they want more income में अगर दुसरे शब्दों में कहें तो क्या है? कि वो चाहते हैं कि अच्छी इंकम और जाधा सो जाधा इंकम Besides seeking more income, one way or the other people also seek things that equal treatment, freedom, security and respect for others अब जाधा सो जाधा इंकम तो चाहते ही हैं पर दुसरे एक और भी इन थी इच्छा है कि वो युशाथे हमें बराबदी का विवहार मिले हमारे साध हमें freedom सब्सक्राइब मिले समाई सुरक्शा की जाए साथ ही जाध हम दूसरों की इच्छत करें ऴ corresponds जैसे दूसरों की इच्छत करें तो दूसरे भी हमारी इच्छत करें They be sans discrimination वो भेर भाव का विरोध करने हैं All these are important goals यह सब बहुत important goals है In fact, in some cases these may be more important than more income and more consumption because material goals are not all that you need to live बहुत सारे cases में ऐसा भी होता है कि यह चीज़ें जातर जरूरी होती हैं बजाए जादा income के क्यों? क्योंकि जो consumption हम जादा जैसे कि जाए चाहिए न कि हम अगर बहुत जादा हमाई को salary नहीं चाहिए बहुत जादा हमारा consumption नहीं है पर अगर हमाई साथ धेभाब उराया है freedom नहीं दिया जा रहा है तो कई लोगों के लिए जो है यह सब चीज़ें बहुत जादा important होती है क्योंकि खाली पैसा या खाना ही सब कुछ नहीं होता है इस चीज़ें के लिए आपको और भी चीज़ें हैं जो equally माईने रखती हैं आपकी life में money और material thing that one can buy with it is one factor on which our life depends money या material things यानि money से related जो भी चीज़ें हैं हम जो खरीज सकते हैं जो पैसे से अगर कोई भी चीज़ खरीज सकते हैं तो उसे हम कहते हैं कि एक बहुत बहुत इंपॉर्टन factor है क्योंकि हमाई life उसी पर depend करती है कोई भी चीज़ें में फ्री में नी मलती हैं हमें पैसे देकर ही खरीज नी पड़ती हैं but the quality of our life also depends on the non-material thing mentioned above पर इसके साथ साथ हमाई जो life है वो काफी हद तर इस बात पर भी निर्बर करती है जैसी हमने और चीज़ों को mention किया है जो पैसे से related नहीं है if it is not obvious to you then just think of the role of your friends in your life अगर ये बात आपको समझ में नहीं आती है तो आप सोचो कि क्या आपके जो friends हैं आपकी life में उनका क्या role है you may desire their friendship जैसे कि आपको उनकी friendship चाहिए उनसे पैसा नहीं किया आपको उनकी friendship चाहिए similarly there may be things that are not easily measured but they mean a lot to our life इसी तरह से बहुत सारी और भी ऐसी चीज़े हैं जिनको हम नाप नहीं सकते लेकिन पर वो हमारी life में बहुत माई में रखती है these are of anecdote और कई बार हम इसको जो है नजर अंदाद कर देते हैं however it will be wrong to conclude that what cannot be measured is not important अब हम इस बात को भी नहीं कह सकते या यह कहना जलत नहीं होगा कि जिन शीज़ों को हम measure नहीं कर सकते वो important नहीं है consider another example अब एक और example देखते हैं if you get a job in a far of place before accepting it you would try to consider many factors apart from income अगर आपको कहीं बहुत दूर जिग जिगे पर job मिलती है तो अब आप उसको accept करने से पहले कोशिश क्या करोगे और भी चीजों को देखोगे न खाली income ही तो important नहीं है तो अब इसके अलाबा क्या क्या देखोगे क्या आपको अच्छा job तो मिल रही है दूर में पैसा भी अच्छा मिल रहा है पर क्या वो facilities मिल रही है जो आपको family को चाहिए है या वहां का काम करने का बातावन कहता है या आपको वहाँ कुछ नया सीखने को मिलेगा या नहीं In another case, a job may give you less pay but may offer regular employment that enhances your sense of security दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि आपको एक ऐसी job में ले जिसमें आपकी salary तो कम हो पर आपकर जो employment है यापकी जो नौक लिए वो एक तरह से पक्की है साथी साथ आपको वहाँ पर एक अपना सुरक्षित होने की भी feeling आती है Another job However may offer high pay but no job security and also leave no time for your family अब एक जो एसी भी हो सकती जिसमें आपको पैसा तो बहुत जादा मिल रहा है पर आपकी कोई job security नहीं है कभी भी आपको निकाला जा सकता है क्या आपको इदना जादा काम दिया जा रहा है क्या आपको अपनी family के लिए time नहीं मिल पा रहा This will reduce your sense of security and freedom इससे क्या होगा क्या आपको अपने आपको safe महसूस करते हो free महसूस करते हो वो सब जो है कम हो जाएगा Similarly for development people look at a mix of goals इसी तरह से development के लिए भी जो goals है हमारे वो लगभग जो है इसी तरह से mix है It is true that if a woman are engaged in paid work their dignity in the household and the society increases अगर कोई woman जो है उसको हम ऐसे काम में या जॉब में लगा दे जहां उसको पैसे मिलते हैं उस काम के तो उनकी जो इज़त है वो चाहे घर के काम हूँ या society उसमें बढ़ जाएगी However, it is also the case if there is respect for women there should be more sharing of housework and greater acceptance of women working outside पर अगर यही केस है तो जो women की respect है वो और जादा होने चाहिए जैसे क्योंकि वो जो है housework भी share करती है बाहर भी काम कर रही है साथ यहाद हम यह भी accept कर लें कि हाँ ठीक है women allowed है कि वो बाहर काम कर सकती है A safe and secure environment may allow more women to take up a variety of jobs और अना business अगर बाहर का atmosphere women के लिए safe है तो अपने आपको सुरक्षित महसूस करती है तो जादा से जादा women जो है वो अलग अलग तरे के jobs काम कर पाएंगी या वो क्या किते है कोई business चला सब्सक्राइब Hence the developmental goals that people have are not only about better income but also about other important things in life इसी जरह से जो लोगों के development के goals है वो खाली इसलिए नहीं है कि हमारी पर income अच्छी हो बट और भी बहुत सी चीज़े जो है life के लिए जरूरी है उसके बारे में भी है National Development If as we have seen above individuals seek different goals then their notion of national development is also likely to be different अभी हमने जिससे देखा कि जो individuals है उनके अपने अलग-अलग goals है तो पिर उनके जो national development को लेके भी जो विचार हैं जो उनकी सोच है या उनके goals है वो भी अलग-अलग होंगे Discuss among yourselves on what India should do for development अब आप ये बात आपस में भी discuss कर सकते हो कि India को क्या करना चाहिए development के लिए Most likely you would find that different students in the classes have given different answers to the above questions अगर आप आपस में भी debate करोगे आपस में discussion करोगे तो आपको feel होगा कि class में जितने students है हर एक के अलग-अलग answers होंगे उस questions को लेके In fact, you might yourself think of many different answers and not be too sure of any of these आपके मन में भी बहुत सारे अलग-अलग answers होंगे लेकिन आपको भी उसकी श्योर्ती नहीं होगी कि इसमें कौन सा answer सही है It is very important to keep in mind that different persons could have different as well as conflicting notions of our country's development ये बात बहुत अच्छे के याद रभी जरूरी है कि अलग-अलग लोग होते हैं उनकी अलग-अलग जो है development को लेके या country के development को लेके अलग-अलग विचार दा रहे हैं जो हो सकता है काफी बार टक्राव का कारण भी बन सकते है कि दो लोग एक जैसा नहीं सूचते However, can all the ideas be considered equally important पर आपको क्या लगता है इसारे विचार जो है equally important है और if there are conflicts how does one decide और अगल बाइजनस का आपसमें मद्भेद हैं तो इस पर decision कैसे लिया जाएगा What would be a fair and just path for all सबके लिए एक बिल्कुल सही और साफ रास्ता कौन सा होगा We also have to think whether there is a better way of doing things हमें और भी कोई रास्ता सोचना होगा कि कोई और तरीका हो सकता है हम चीजों को जादा बहतर कर पाए Would the idea benefit a large number of people or only a small group हम अगर कोई ऐसा idea लेते हैं ऐसा कोई विचार आता है कि development का है तो उससे किसको फायदा होगा काफी लोगों को या एक चोटे से group को National Development means thinking about these questions अगर हम राश्तिय लेवल पर अपने development को सोच रहे हैं तो हमें पहले इन सब questions को माई में रखना बहुत सरूरी है